सारसा रेलवे स्टेशन से एक नई ट्रेन का संचालन रेलवे सुरू करेगी सारसा रेलखन के यात्रियों के लिए बड़ी अपडेट है अगर आप इस रेलवे स्टेशन से यात्रा करते हैं तो इसी ट्रेन से आप सुविधाक ले करके अपना गंताव यह तक जा सकते हैं इस वीडियो प्रेट के माध्यम से हम बात करेंगे से ट्रेन के डीटेल्स के बारे में हर जन्दी दिया गया है जो कि डेली चलेगी हाला कि एक डेमू पेसंजर ट्रेन के रूप में चलेगी जिसका ट्रेन नमबर 055-52 के साथ यह ट्रेन सहरसा से पुर्णिया के लिए और पुर्णिया कोर्ट से यह ट्रेन ट्रेन नमबर 055-51 के साथ दूसरे दिसा में चलेगी रेलवी की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह ट्रेन एक जनवरी 2025 तक चलाई जाएगी दोनों ही दिसाओं में और डेली ऐसे में से ट्रेन के टाइम टेबल के बाद करें तो यह ट्रेन सारसा डेलवे स्टेशन से 11 बच कर 30 मिनट पर मध्यरात्री रावाना होगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन दावडम मधेपुरा, मुल्ली गंज, जानकी नगर के रास्ते बनमन्खी पहुँचेगी बनमन्खी के बाद यह ट्रेन पुर्णिया कोट के लिए जाएगी आला कि यह ट्रेन कई बड़े डेलवे स्टेशन पर रुखते हुए और छोटे डेलवे स्टेशन पर भी सका स्टॉपेज रहेगा दोनों ही दिसाओं में यह ट्रेन चलेगे जहांपर कि साहरसा से खुलने के बाद यह ट्रेन दो बच कर 30 मिनट पर मद्यरात्री पुर्णिया कोट पहुँचेगी इसके साथ ही पुर्णिया कोट से यह ट्रेन दूसरे दिसा में तीन बज़े सुभा में प्रस्थान करेगी और बनबनखी के रास्ते यह ट्रेन सारसा डेलवे स्टेशन 6 बच कर 15 मिनट पर सुभा में पहुँचेगी यह ट्रेन 94 किलोमेटर का सफर तैकरेगी और इसमें सारे कोट अन रिजर्वेशन केटेगरी के लगाए गये हैं यानिकि आप जनरल टिकट लेके यात्रा कर सकते हैं इसके साथ ही आने वाले नाइट ट्रेनों के लिए टेस्ट अपडेट के लिए इस चैनल को करें सब्सक्राइब और इस वीडियो को